हाइट्रा गुलेकर दोपक्ष आपस में फिरे धर में घुस्तर की लाग फूसों की हुई बरसा हाइट्रा मालिक हुआ खायल कार को हुस्पिटल में हुआ भरती मारपीट के घटना घर में लगे सीथी के अमरे में खुई कैर पुड़े से नहीं की कोई कारवाई जन्नाय करपुरी शेना उत्री प्रचाओ पक्षमी जन्पत कार्प दिहार के नगर पंच्याज रनिया शेत्र के खानपूर खरंचा परस्ति हाइट्रा सरक की किरारे खड़ प्रचिस का लाग फूसों से मार्पी शुरू कर दीज़े प्रचिप मार्पी तरह से खाय रूक है जब प्रचिप कुमार अपनी सूचना लेकर थारा रज़िया के वहां पंच्या पायर नहीं के लिए सूचना उच्छा दिकारी पुपी ती लेकिन फुली सभी कप्रों के प्रचिप का लिए सुचना लेकिन फूरा विब्रार कदीप क्यादों के लिए उनका इलाज लगातार चला है फिर पुलिस किसी भी प्रकार की कारवाई करने से कत्रा रही है यह जानकारे करपुडी सेना को प्राप्त हुई तो करपुर सिना के जुला अधिक संजेय आदो ने कहा कि एक सब तहम में मुकत्मा पंजी करत नहीं हुआ तो हम जन अंदोलन करने के लिए उतरेंगे वह प्रिपक्ष का कहना है कि जार्ज करा के मुकत्मा पंजी करत की जाए और दोस्थियों के खिलाब कारवाई की जाए जब उक्तमामने पर पुलिस अनिक छाका अनपुदी हाथ ने जानकारी की तो उन्होंने बताय कि प्रात्तापत्र प्राप्त हुआ है ज़ादी चार्च करा करके उच्छी तिक कारवाई की जाए कि अच्छी को सक्ति सक्ति सजाम लिकिए लेज उत्रपदी चैनल से ब्यूरो चीप रेंद कुटता की रिपोर्ट मेरा नाम रुची यादो है क्या मामला है क्या चीज़ी फैक्टरी का मालिक आए तो उनकी फैक्टरी के वगल में मेरा हैड़रा खडा था तो आए तो कहने लगी कि गाड़ी हटाम यहां से तो मेरेधे ने लेका कि अभी ऐपरेटर रहेगा तो उसको फट वा देगे तो इस इतने में हो गाल्य करे किलाए तो वो यह कहके चले कर द american की दमगी औहीं चले गए उपara कि लड़कों को भीजा हूं सागाई उसकी तयारी लेसे है कि समय तोफस करने लड़कों को भीजा उनको क्रवा है तो अजोन अपैम्हा смर आना नífic यह लिए तो हम लोग दूर रहें मेरे आँ सीसी टीवी कामरे लगे हैं उसमें सारा मामला कैद है मेरा नाम संजय यादो है मैं जन नायक करपुरी सेना का कानपुर दियास प्रमुक हूँ और इसको कहा जाए कि मैं सोचल वर्कर भी हूँ मामला क्या है कहां की घठना क्या हुआ है यह दसल स्रीमान जी यह खानपुरू खरंजा में एक प्रदीप यादो नाम के मकान बना के रह रहे हैं वो हैड्रा उनका बैपार है है तो जो उन्होंने हम से कंप्लेन की जो उन्हो सारी की घठना है कुछ अराजक तब तो फैक्टी मालिक ने तुसा बताया गया कि तुसार गुपता फैक्टी मालिक हैं उनकी किसी बात को लेके हैड़ा को लेके कहा सुनी हुई उसके वह आवेस होके या जलन में करीब 14-15 लड़के भेज दिये गए तो उनके घर के अंद तो इस संदर में उन्होंने प्राथनापत थाना देच मौदर रनिया को भी दिया लेकिन अभी तक कोई कारवाई हुई नहीं है आज इतना समय रात में साहित भरति उनको कराये गया है टैक्टी साब ने बताया कि उनके खून के धब्बे आए हमने रिपोर्ट अभी देख कर पूरी सेना की